सो, हम यहाँ पे अपने बेबी के लिए बहुत ही सुंदर सा ड्रेस बनाने वाले हैं जो वह जन्माष्टमी के दिन पहनेगा। तो मैंने यहाँ पे कपड़ा ले लिया हुआ है, यह साड़ी के साथ जो अटैच आता है ना ब्लाउज पीस, यह वही है। तो इसको मैंने ले लिया। अगर आप चाहो तो साटन का कपड़ा अलग से ले सकते हो। अब मैंने कपड़े को फोल्ड कर लिया है। इसकी लंबाई हमें रखनी है थर्टीन इंच और इसकी चौड़ाई रखनी है हमें ट्वेंटी थ्री इंच। यह हम सिक्स मंथ के बेबी के लिए बना रहे हैं। अगर आपका बेबी बड़ा है, छोटा है तो आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हो। मैंने यहाँ पे ट्वेंटी थ्री इंचज़ पे मार्क करके एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लिया है। अब हम उसके कोनों से मार्क लगाएंगे ढाई इंच पे एंड हमें इसको कर्व कर लेना है, गोलाई आकार में इसको हमें मार्क कर लेना है। अब मैं मार्क कर रही हूँ सिक्स इंच पे एंड इसको यहाँ से फोल्ड कर दूँगी। फोल्ड करने के बाद हम फाइव इंच पे आसन लगाएंगे। अब हमने जहाँ पे आसन लगाया है उसके दोनों साइड से हमें एक एक इंच एक्स्ट्रा कर लेना है, एक इंच इस साइड, एक इंच उस साइड। उसके बाद हमें गोलाई में मार्क कर लेना है और कैंची से हमें इसको भी कट कर लेना है। तो दोस्तों मैं इस धोती को अपने हाथों से बनाऊंगी। अगर आपके पास भी सिलाई मशीन नहीं है तो आप टेंशन मत लीजिए, आप अपने हाथों से ही इसको सिल सकते हो। सो मैंने जहाँ जहाँ मार्क किया था उसको कट कर लिया है। अब यह मेरा कपड़ा ऊपर में अभी एक ही साथ अटैच है तो मैं इसको कट करके सेपरेट कर ले रही हूँ। अब हम कपड़े पे लेस चढ़ाएंगे। तो मैंने पुरानी साड़ी के लेस का यूज किया हुआ है एंड इसको हाथों से ही सिल लूँगी। जैसा कि मैंने बताया कि मैं इस धोती को हाथों से ही सिल कर बता रही हूँ। सो मैंने इसको सुई और धागे से अच्छे से सिल लिया है। लेस हमारा लग गया हुआ है। अब हमारा जितना बड़ा आसन है, बीच की जो गुलाई है, उतना ही बड़ा हमें कपड़े को चुनटे डालकर हमें कर लेना है। इसके लिए मैंने एक कपड़े को एक कपड़े का पल्ला लिया है और चुनटे डाल के मैं देख ले रही हूँ कि कितना जाएगा, इससे मैं एक आइडिया हो जाता है। हम्म, तो मैंने चुनटे डालकर सुई और धागे से सिल लिया हुआ है। दोनों पल्ले को हमने रेडी कर लिया हुआ है चून डाल डालकर। अब हमें इसकी सिलाई करनी है। तो यहाँ से आप ध्यान से देखो, दोनों पल्ले की लेस जो है हमारे तरफ रहेगी, बट एक पल्ला हमारा सीधा और एक पल्ला हमारा उल्टा रहेगा।
अब हमें
दूसरे पल्ले के चुन्नट पे पहले पल्ले का आसन को लगाना है और सिलना है। ध्यान रखना दोनों लेस आमने सामने रहेंगे, एक पल्ला हमारा सीधा और एक पल्ला हमारा उल्टा रहेगा। सो हमने इसको सिल लिया हुआ है। अब हम पहले पल्ले के चून को हल्का सा मतलब फोल्ड करते हुए घुमाते हुए फिर से हम वहीं पे सिलेंगे जहाँ पे अभी हमने सिला था, वहीं पे रखकर इसको सिलेंगे। ध्यान रखना इसका लेस है जो मतलब सीधा चला जाएगा, लेस के साइड से हमको रखकर इसको सिल लेना है।
इसको घुमाते हुए हमने उसके ऊपर में रख कर सिल लेना है, ठीक है। ध्यान से देख लीजिए आप, मैंने इसको सुई और धागे से सिल लिया हुआ है। सो ये हमारा कंप्लीट है। अब हम दूसरे पल्ले को फोल्ड करेंगे, जहाँ से हमारा आसन है वहाँ से मतलब बीच से हम उसको फोल्ड कर लेंगे और इसे हम अब पलट लेंगे। हमने इसको पलट लिया। सो इन दोनों आसन और जो हमारे दूसरे वाले पल्ले का एक आसन बच गया हुआ था, उन तीनों को हम सिल देंगे। तो ध्यान रखना कि हम ऐसे सिलेंगे कि सबकी सिलाई उल्टे साइड हो, ठीक है। तो हमें इस टाइप से, जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, वैसे हमें मिलाकर ही सिलना है ताकि जो सिलाई है वह उल्टा जाए। सो मैंने इसको सिल लिया हुआ है। अब देखिए हमारे कमर के लिए गोल घेरा निकल गया है। अब एक पल्ला हमें आगे और एक पल्ला हमें पीछे मिल जाएगा, जिसका हमें प्लीट्स बनाने हैं। जैसे हम साड़ी भी प्लीट्स बनाते हैं वैसे हमें छोटे-छोटे इस पल्ले पे भी प्लीट्स बना लेने हैं। सो गाइस, इस जन्माष्टमी आप अपने बेबी के लिए अपने घर पे बनाइए, उनके लिए ड्रेस, उनको भी अच्छा लगेगा और आपको भी अच्छा लगेगा। सो ये हमारा प्लीट्स बन गया हुआ है। तो अब हमने जो सिला हुआ था उसके सिलाई के बीच में प्लीट्स को रख कर सिल देना है। अच्छे से आप थोड़ा देख लें, फिर सुई धागे से थोड़ा मजबूती से यहाँ पे सिल दे। सेम इसी तरह हमें पीछे वाले पल्ले को भी कर लेना है, प्लीट्स बना के सिल लेना है। सो ये हमारे धोती का मतलब नीचे वाला पार्ट रेडी है। अब हमें इसमें कमर पट्टी ऐड करना है। तो मैंने कपड़ा ले लिया है, सेम कलर का सेम कपड़ा मैंने लिया है और इसकी चौड़ाई हमें रखनी है पाँच इंच और लंबाई जितना धोती की गोलाई है उससे दो इंच, डेढ़ से दो इंच हमें ज़्यादा रखनी है। सो हम कमर पट्टी को अभी आधा सिल लेंगे, करीब एक इंच छोड़ के आप आधा सिल लो। सिलने के बाद आप इनको खोल लीजिए। फिर ऊपर में जहाँ पे हम लोग सिलाई लगाए हैं वहाँ पे आप, जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ, पहले एक बार फोल्ड कीजिए, फिर दूसरी बार फोल्ड करना है हमें। फिर इन सबको पूरा ऊपर से नीचे तक सिल लेना है हमें। सो मैंने यहाँ पे सिल लिया और सेम मैं दूसरे साइड पे भी वैसे ही फोल्ड करके और सिलाई लगा लूँगी।
सो ये हमारा अब रेडी है। आप चाहो तो इसको ऐसे भी छोड़ सकते हो, बट मैं इसको लेस लगाऊंगी। जहाँ हमने सिला हुआ था नीचे से उसी पे हमको लेस रख के पूरे में लेस लगा लेना है। सो मैंने यहाँ पे लेस लगा लिया हुआ है जहाँ हमने नीचे सिला था वहाँ से। और अब हमें ऊपर से हल्का पहले फोल्ड करना है, थोड़ा सा फोल्ड कर लेना है। और फिर जितना लेस है उतना ही हमें फोल्ड कर लेना है, ताकि लेस जो है हमारे एकदम कमर पे आ जाए, हमारे बेबी के कमर पे आ जाए। पूरा में हमें सिलाई लगा लेना है। सो देखिए मैंने यहाँ पे सिलाई लगा लिया हुआ है। अब मैं इसको उल्टा करके और जो मैंने धोती के नीचे का पार्ट बनाया था उसके ऊपर से डाल दूँगी। ऊपर में हमें रख लेना है। ध्यान रखना कि लैस दोनों फिर आमने सामने हो। उसके बाद उसके जो हमने कमर पट्टी और धोती दोनों के बीच के सिलाई को आमने सामने रख कर फिर पूरे में सिलाई लगा लेना है। ऐसे आप रखोगे उल्टा करके तभी आप इसको जब सीधा करोगे तब सीधा हो जाएगा। ठीक है, तो हमने उल्टा करके पहले सिलाई लगा लेना है। तो देखिए मैंने इसको सिल लिया हुआ है और अब मैं इसमें इलास्टिक लगाऊंगी। आप चाहो तो डोरी भी लगा सकते हो। तो इलास्टिक में मैंने पहले पिन लगा लिया है ताकि लगाने में हमें इजी हो। और एक छोर से निकाल कर, एक छोर से लगाकर मैं दूसरे छोर से निकाल लेना है। सो, हमारा इलास्टिक लग चुका है। अब हम इलास्टिक को ओवरलैप करके मीन्स एक दूसरे के ऊपर डालकर सिल लेना है। तो यहाँ पे आप थोड़ा मजबूती से सिलना, चार पांच बार आप धागा चलाना, अच्छे से सिलना। सो मेरा यह भी सिला चुका है। तो अब हमारा जो धोती है वह एकदम कंप्लीट है। आप देखिए कितना प्यारा यह धोती लग रहा है और इसे हमने हाथों से ही बनाया है, लग ही नहीं रहा कि मैंने हाथों से बनाया है। मैंने अपने बेबी को ही पहना कर दिखा दिया। सो गाइज इस वीडियो में बस मैं धोती बनाना बता रही हूँ। मैं नेक्स्ट वीडियो में इसके ऊपर जो पीताम्बर आता है मैं उसको बनाना बताऊँगी। और इस जन्माष्टमी आप अपने बेबी के लिए अपने घर में खुद से ड्रेस बनाइए, काफ़ी प्यारा लगता है। तो फ्रेंड्स अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ करना लाइक सब्सक्राइब एंड मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।